नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 27 जून 2021 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी dainik rashifal लेकर, वार के स्वामी भुवन भास्कर भगवान सूर्य नारायण को नमन कर चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के panchang की। आज रविवार है, आषाढ़ मास कृष्ण पक्ष की आज तृतीया तिथि है, जो सायंकाल तीन बजकर के चौवन मिनट तक है और इसके पश्चात चतुर्थी है। श्रवण नक्षत्र है, वैधृति योग, विष्टिकरण है। बात होगी panchang की। चंद्रमा आज मकर राशि में रहेंगे और अभिजित मुहूर्त का समय दिन में ग्यारह बजकर के चौंतीस मिनट से दोपहर बारह बजकर के अट्ठाईस मिनट तक का होगा। वहीं राहुकाल शाम साढ़े चार बजे से छह बजे तक। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य से चिरकाल तक लाभ लेना हो, ऐसे प्रत्येक कार्य को अभिजित मुहूर्त में प्रारंभ करना चाहिए। ये अभिजित मुहूर्त हरि को अति प्रिय है। राहु काल में कोई भी नया कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। आज संकष्टी श्री गणेश चतुर्थी व्रत है। सभी गृहस्थाश्रमियों को चाहिए कि वो भगवान गजानन की आराधना आज विशेष रूप से करे। अगर आप कोई विशेष व्रत उपवास इत्यादि नहीं कर सकते तब भी गणेश जी के मंदिर में जाकर के आज दूर्वा गणेश जी के ऊपर अवश्य ही अर्पित करिए। इससे दुख दारिद्र्य का नाश होता है। आज रविवार है और रविवार को हम भुवन भास्कर की आराधना करते हैं, तो भुवन भास्कर की आराधना करेंगे। तो वहीं आज आपको एक ज्योतिषीय सूत्र बताने वाला हूं। इस सूत्र के जन्म कुंडली में घटित होने से जातक के जीवन काल में समस्याएं खत्म ही नहीं होती। असल में यह सूत्र राजभंग योग से संबंधित है। तो दिव्य महाप्रयोग में एक ज्योतिषीय सूत्र बताऊंगा, दिव्य महाप्रयोग की बात करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की। राहु और बुध युति बनाकर वृषभ राशि में संचरण कर रहे हैं। सूर्य मिथुन राशि में, शुक्र और मंगल युति बनाकर कर्क राशि में संचरण कर रहे हैं। केतु वृश्चिक राशि में, चंद्रमा और शनि युति बनाकर मकर राशि में संचरण कर रहे हैं और देवगुरु बृहस्पति मकर राशि में, कुंभ राशि में संचरण कर रहे हैं। तो देवगुरु बृहस्पति और शनिदेव ये दो ग्रह गोचर कुंडली में समय वक्र अवस्था में है। आज चंद्रमा श्रवण नक्षत्र में, शनिदेव भी श्रवण नक्षत्र में ही हैं। दोनों एक ही नक्षत्र में हो जाने से पूर्णतः विषयोग का निर्माण हुआ है गोचर कुंडली में। वहीं देखा जाए तो शुक्र, मंगल और शनि चंद्रमा ये दोनों ग्रह आमने सामने, चारों ग्रह आमने सामने दृष्टि संबंध बना रहे हैं। वैसे तो आज छुट्टी का दिन है, ज्यादातर लोग घर पे ही होंगे, तो वहीं कुछ ऐसे भी लोग हैं जो आज छुट्टी के दिन भी कार्यस्थल पर होंगे और अपना काम कर रहे होंगे। चंद्रमा खुद के नक्षत्र में शनि के साथ युति बनाकर के आपको किस प्रकार से प्रभावित कर रहे हैं, किन मामले मामलों में आपको आज विशेष रूप से सावधान रहना चाहिए, आज क्या नहीं करना चाहिए और क्या करना चाहिए जिसे करके आप अपने जीवन को और अच्छा बना सकते हैं, इन सभी विषयों की चर्चा आगे हम राशिफल में करेंगे। तो यह है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया है, दैनिक राशिफल तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्म राशि के आधार पर है, यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। जन्म कुंडली के षष्ठ भाव में सूर्य और चंद्रमा युति बनाकर बैठे हों और ऐसे सूर्य और चंद्रमा पर कहीं से शनि की दृष्टि पड़ जाए, चाहे वो तीसरी हो, सातवीं हो या दसवीं हो, तो ज्योतिष शास्त्र कहता है ये राजयोग भंग हो जाने का योग है। इस योग के होने के बाद जन्म कुंडली के राजयोग भी अपना प्रभाव खो देते हैं। राजयोग भंग के बारे में पूर्व में भी मैंने आपको कई बार बताया है। राजयोग भंग के बारे में शास्त्र तो ऐसा ही कहता है कि जितने भी राजयोग हों वो राजयोग काम नहीं करेंगे। मेरा अनुभव कहता है कि राजयोग भंग होने पर जातक के जीवन काल में और राजयोग हैं तो उसके चलते जातक को चीजें तो प्राप्त होंगी, लेकिन निरंतर समस्याएं परेशानियां जातक के जीवन काल में बनी रहेंगी। अब समझने वाली बात है, सूर्य और चंद्रमा सब कुछ है, पूरी कुंडली पर सबसे ज्यादा अगर नियंत्रण है किसी दो ग्रहों का तो ये इन्हीं दो ग्रहों का है। और वो षष्ठ भाव में चले जाएं, चंद्रमा सूर्य के साथ हुए तो चंद्रमा अमावस्या के हुए उस पर से शनि की दृष्टि पड़ जाए तो जातक मानसिक रूप से भी अशांत रहेगा। चंद्रमा अमावस्या के हैं तो मानसिक रूप से अशांत करेंगे ही करेंगे। ऊपर से शनि की दृष्टि पड़ जाए तो शनि की दृष्टि पड़ जाने के चलते मान सम्मान की हानि होगी, मानसिक अशांति रहेगी। और यहाँ षष्ठ भाव में बैठे हैं तो गाहे बगाहे क्या जीवन भर में सदैव कोई ना कोई शत्रु जातक का बना ही रहेगा। तो शत्रु इतने बनेंगे कि जातक उत्थान के बारे में सोच ही नहीं पाएगा। लड़ाई झगड़ा इन्हीं सब चीजों में उसका मन हमेशा अशांत रहेगा, इन्हीं सब चीजों के बारे में वो सदैव सोचता रहेगा। विषयोग होने के कारण मानसिक अशांति अपने चरम पर पहुंच जाती है। तो सीधी सी बात है, इस तरह की ग्रह स्थिति होने पर राजयोग भंग हो जाए तो इसमें आश्चर्य कैसा।
बस इस तरह की परिस्थिति जिनकी भी कुंडली में हो, बस एक ही उपाय है, अपने इष्ट देव की आराधना करते रहिए। इष्ट कृपा से ही हर तरह की समस्या से मुक्ति मिल सकेगी। चलते हैं भुवन भास्कर की आराधना की ओर। स्नानादि से निवृत्त होकर के पूजन स्थल पर आ जाइए। लाल रंग का वस्त्र धारण कर लीजिए। लाल रंग का ही आपके पास आसन होना चाहिए और लाल रंग का ही पात्र होना चाहिए, अर्थात ताम्रपात्र। पात्र में जल लेकर के पूर्वाभिमुख होकर के बैठ जाइए। सबसे पहले हाथ जोड़िए और गणेश जी का ध्यान करिए। इसके पश्चात अपने गुरु का ध्यान करिए और फिर तीन बार आचमन करिए श्री हरि विष्णु का ध्यान करके। आचमन के पश्चात अपने ऊपर जल छिड़किए, आसन पर जल छिड़किए। पुनः एक बार हाथ जोड़िए और क्षेत्र के अधिपति भैरव जी से आज्ञा मांगिए, मैं भुवन भास्कर की आराधना करने जा रहा हूं या जा रही हूं, मुझे आज्ञा प्रदान करें। जैसे ही क्षेत्र के अधिपति भैरव जी आपको आज्ञा दे देते हैं, इसके पश्चात दाहिने हाथ में जल लीजिए, बाएं हाथ से इस जल को ढक लीजिए और अब तीन बार गायत्री मंत्र पढ़िए। आपके हाथ में ये जो जल है ये अभिमंत्रित हो गया। अब इस जल को अपने चारों ओर घुमा लीजिए। गायत्री मंत्र से अभिमंत्रित जल के सुरक्षा घेरे में अब आप सुरक्षित हैं। इसके पश्चात आपको प्राणायाम करना है। सबसे जरूरी काम है ये, स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से भी, मन को एकाग्र करने के लिए भी। जिन लोगों का मन एकाग्र नहीं होता, मन एकाग्र नहीं रहता, वो अवश्य ही प्राणायाम करें। रेचक, कुंभक, पूरक, ये बेहद जरूरी है। वैसे तो रोज करना चाहिए, लेकिन कम से कम रविवार के रविवार तो अवश्य ही कर लीजिए। जो लोग प्राणायाम की विधि नहीं जानते वो इस लिंक पर आ जाएं। यहाँ पर प्राणायाम की संपूर्ण विधि आपको मिल जाएगी जो मैंने पूर्व में बता रखा है, और इसी विधि से आप प्राणायाम करिए। अगर आप फेसबुक पर इस राशिफल को देख रहे हैं तो प्राणायाम की विधि पाने के लिए आपको यूट्यूब पर ही आना पड़ेगा, लिंक यहीं पर आपको मिलेगा। प्राणायाम कर लेने के पश्चात दाहिने हाथ में जल लीजिए, बाईं नासिका छिद्र के पास इस हस्तगत जल को लेकर के आइए और धीमे धीमे इस पर श्वास छोड़िए। मन ही मन ये कल्पना करिए कि जो भी मेरे सप्ताह भर के पाप हैं, कायिक, वाचिक, मानसिक, वो सभी पाप इस हस्तगत जल पर श्वास के माध्यम से आ रहे हैं। और ऐसा सोचते हुए श्री हरि विष्णु का भी मन, का भी मन ही मन स्मरण करते रहिए। हाथ धो लीजिए और जल पात्र लेकर के खड़े हो जाइए। भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करना है। ओम ब्रह्म स्वरूपिणे श्री सूर्य नारायणाय नमः, ये मंत्र बोलकर अथवा गायत्री मंत्र भी बोलकर के आप भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान कर सकते हैं। एक ही लोटे के जल को रोक रोक करके तीन बार। प्रातः काल का अर्घ्य थोड़ा झुक करके दिया जाता है, सो थोड़ा झुक करके भुवन भास्कर को तीन अर्घ्य प्रदान करिए और इसके पश्चात अब आप आसन पर बैठ जाइए। अब आप गायत्री मंत्र का जप करिए, ग्यारह इक्कीस इक्यावन एक सौ आठ जितना आपसे हो सके। सप्ताह भर की ऊर्जा इसी एकमात्र प्रयोग से आपको प्राप्त हो जाएगी। दूसरा कोई उपाय आज करने की आवश्यकता नहीं, आप बस यही कर लीजिए। भुवन भास्कर की आराधना आपने कर ली तो समझ लीजिए सब कुछ मिल जाएगा। चलते हैं राशिफल की ओर। बात करेंगे राशियों के क्रम में पहली राशि मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है।
गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके आज दसम भाव में है। श्रवण नक्षत्र में, खुद के नक्षत्र में शनि के साथ युति बनाए हुए। देखा जाए तो ये चंद्रमा मानसिक रूप से आपको अशांत रखने वाले हैं, लेकिन अच्छी बात यह है कि आज छुट्टी का दिन है, ज्यादातर लोग घर पे ही होंगे, सो चिंता की कोई आवश्यकता नहीं। परंतु मानसिक रूप से किसी न किसी बात को लेकर के उद्विग्नता, चिंता आज आपको सताने वाली है। कोई बड़ा फैसला लेने वाले हैं, न ले, इस मामले में दिन ठीक नहीं है। यात्रा से बचिए, यात्रा आपके लिए ठीक नहीं है। एक अच्छी खबर उन लोगों के लिए है जो पार्ट टाइम जॉब के लिए प्रयासरत हैं, उनको अवश्य सफलता मिल सकती है। मनोनुकूल तो नहीं, लेकिन ऐसा जॉब मिल जाएगा जो आपके लिए ठीक ठाक हो। तो वहीं जो लोग नौकरी पेशा हैं उन्हें जरा, अगर कार्यस्थल पर नहीं है, कार्यस्थल पर हैं तो, तो पूरी तरह सतर्क और सावधान रहना चाहिए। जो लोग घर पे हैं तो नौकरी पेशा लोगों के लिए एक अच्छी खबर आने वाले दिनों में दिखाई पड़ रही है, पदोन्नति से संबंधित। व्यापारियों के लिए दिन सामान्य दिखाई पड़ रहा है। आज व्यापारियों के लिए विशेष एक ही बात कहना चाहता हूं, जो भी आपके अधूरे काम हैं उन्हें ही पूरा करने का प्रयत्न करिए। कुछ नया करना चाहते हैं तो आज बिल्कुल मत करिए। घर में अगर कलह का वातावरण पूर्व से बना हुआ है या किसी बात को लेकर के जीवन साथी से, माता पिता से अगर मतभेद या मनभेद है तो मन में इसे लेकर के घुटते रहने की आवश्यकता नहीं, मन में मत रखिए। खुल करके उन लोगों के सामने अपनी बात रखिए और घर के माहौल को ठीक करिए। प्रेमियों के लिए दिन बढ़िया दिखाई पड़ रहा है और विद्यार्थियों को खुशी मिलेगी। आज पढ़ाई में मन लगेगा, जरूरत पड़ने पर आपको सहयोग मिलेगा। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो जो लोग मधुमेह के रोगी हैं वो विशेष रूप से अपना ख्याल रखें। स्वास्थ्य में परेशानी दिखाई पड़ रही है, कोई पुराना रोग भी आज आपको परेशान कर सकता है, तो मधुमेह है तब तो कहना ही नहीं, पुराना रोग यही हो गया, और भी कोई पुराना रोग आपको है तो सावधान जरूर रहिए। लकी अंक आपके लिए चार, लकी कलर आपके लिए आज स्काई ब्लू है। भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करिए, गायत्री मंत्र का जप और प्राणायाम करिए। सप्ताह भर की ऊर्जा इसी एकमात्र प्रयोग से आपको प्राप्त होगी। वृषभ की अगर बात की जाए तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके आज नवम भाव में, चंद्रमा शनि के साथ खुद के नक्षत्र में। सोचा हुआ कार्य आज प्रारंभ नहीं करना, जो भी कार्य शुरू करना है आने वाले दिनों में करिए। वैसे तो छुट्टी का दिन है, इसे छुट्टी की तरह ही मनाइए। अगर घर पे रह करके काम कर रहे हैं तब भी केवल घर के जो काम हैं, जो रोजमर्रा के काम हैं उन्हें ही करिए, कोई बड़ा कार्य आज नहीं करना। मिला जुला करके देखा जाए तो वृषभ राशि के जातकों के लिए दिन सामान्य दिखाई पड़ रहा है। बस सकारात्मक दृष्टिकोण बना करके रहिए, कोई दिक्कत नहीं। और व्यापारियों के लिए देखा जाए तो कोई बड़ा निर्णय मत लीजिएगा, योजना बनाइए पर कोई कदम मत उठाइएगा। और आज संकोच में पड़कर के कोई गलत कार्य करने की हामी या किसी के गलत कार्य में साथ देने की हामी मत भरिए। प्रेमियों के लिए दिन अच्छा दिखाई पड़ रहा है और दाम्पत्य जीवन ठीक ठाक है, बस जीवन साथी से सामान्य तूतू मैं में होगी जो कि हंसी मजाक जैसा ही है। और विद्यार्थियों की बात करूं, विशेष करके आईटी फील्ड के विद्यार्थियों के लिए तो बहुत बढ़िया रहने वाला है दिन। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो आज सर दर्द या मानसिक अशांति की तकलीफ आपको रह सकती है। लकी अंक एक, लकी कलर आपके लिए आज क्रीम है। भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करिए, गायत्री मंत्र का जप और प्राणायाम करिए। सप्ताह भर की ऊर्जा इस एकमात्र प्रयोग से आपको प्राप्त हो जाएगी।
मिथुन की बात करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके आज अष्टम भाव में चोट चपेट, एक्सीडेंट, दुर्घटना की संभावना, मानसिक अशांति और घर में कलह का वातावरण बनाने वाले हैं ये। व्यर्थ का धन व्यय होना, किसी से वाद विवाद होना, तो वहीं किसी पुरानी समस्या का फिर से सर उठा देना, जिसके चलते कोई पुराना झगड़ा, कोई पुराना विवाद फिर से आज नया नए रूप में नए कलेवर के साथ जन्म लेने वाला है। तो जरा सावधान रहिए। मौके की नजाकत को समझते हुए आज शांति से जितना हो सके, झुक कर जितना हो सके दिन को बिताने का प्रयत्न करिए। परिवार के साथ ज्यादा से ज्यादा समय व्यतीत करिए, घर से बाहर समय न बीते, अगर छुट्टी है तो घर में ही रहिए। व्यापारियों को व्यापार में आज लाभ की कमी दिखाई पड़ रही है। हालांकि योजना बनाने के लिए दिन ठीक है, जल्दबाजी में कोई निर्णय न करिए। आप व्यापार करते हैं तो व्यापार से संबंधित कोई भी फैसला जल्दबाजी में तो बिल्कुल मत करिए। प्रेम संबंध में अगर कोई विवाद है तो उसे निपटाने का प्रयत्न करिए। शाम तक परेशानी खत्म होती दिखाई पड़ रही है। प्रेमियों के लिए दिन बढ़िया है। और विद्यार्थियों के लिए एक ही बात कहूंगा, नोट्स तैयार करने के लिए दिन बहुत बढ़िया है। जरूरत पड़ने पर दोस्तों से मदद लीजिए। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में आज परेशानी दिखाई पड़ रही है, थकान, आलस्य, चोट चपेट की घटना साफ साफ दिखाई पड़ रही है। सो वाहन इत्यादि से आज दूरी बनाकर रखिए। लकी अंक दो, लकी कलर आपके लिए आज लाल है। भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करिए, गायत्री मंत्र का जप और प्राणायाम करिए। सप्ताह भर की ऊर्जा इस एकमात्र प्रयोग से आपको प्राप्त होगी। कर्क की बात की जाए तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके सप्तम भाव में, ये चंद्रमा हर कार्य को विलंबित कराने वाले हैं, तो वहीं घर से जुड़े कुछ घरेलू मसले आपको बेहद चिंतित करने वाले हैं। हो सकता है ये पत्नी को लेकर के हो, जीवन साथी को लेकर के हो, हो सकता है ये बच्चे को लेकर के हो। आज चिंता रहेगी। हालांकि एक बात बता दूं कि इसी चिंता में परिवार के साथ जो भी समय बीतेगा ठीक ठाक बीतेगा, बल्कि परिवार के साथ अगर आप मिलकर के अपनी इस चिंता, इस परेशानी का हल ढूंढें तो आपको मार्ग भी मिलेगा। पूर्व के किए प्रयास का आपको जल्द ही फायदा मिलता दिखाई पड़ रहा है। यात्रा का कोई कार्यक्रम आपने पहले से ही तय कर रखा है तो यात्रा तो कर लीजिए, परंतु यात्रा सावधान होकर के करिएगा। और व्यापारियों की बात करूं तो फिजूल खर्ची से बचना होगा। दिन धन के मामले में चिंता उत्पन्न कराने वाला है। तो वहीं पार्टनरशिप में आपका व्यापार है तो पार्टनर से किसी न किसी बात को लेकर के आज विवाद की संभावना है, आपको बहस से बचना चाहिए, बहस विवाद से आपको बचना चाहिए। विद्यार्थियों के लिए बढ़िया नहीं है दिन, संशय भरा है दिन, मन पढ़ाई में नहीं लगेगा। अगर किसी प्रतियोगी परीक्षा में आप भाग ले रहे हैं तो वहां भी सफलता में संशय दिखाई पड़ रहा है। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो पूरे दिन आलस्य, सुस्ती आप पर हावी रहने वाली है। लकी अंक पांच, लकी कलर आपके लिए आज ब्राउन है। भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करिए, गायत्री मंत्र का जप और प्राणायाम करिए। सप्ताह भर की ऊर्जा इसी एकमात्र प्रयोग से आपको प्राप्त होगी। सिंह की बात की जाए तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके आज षष्ठ भाव में है। चंद्रमा शनिदेव, चंद्रमा खुद के नक्षत्र में शनिदेव के साथ युति बनाए हुए। क्रोध करना, वाद विवाद करना, इससे आपको बच करके रहना होगा। आज व्यर्थ की परेशानियां आपके गले पड़ने वाली हैं, व्यय से बचिए। पार्टनरशिप के में अगर आपका व्यापार है तो पार्टनर के साथ मतभेद की संभावना दिखाई पड़ रही है, कोई बड़ी समस्या शुरू हो जाएगी, सावधान रहिए।
तो वहीं कोई पुराना विवाद फिर से उभर सकता है या किसी पुराने शत्रु से पाला पड़ सकता है, बेवजह मतभेद होगा। हालांकि आपको एक ही बात बताना चाहता हूं, अगर आप सिंह राशि के हैं तो बेहद सतर्क और सावधान रह करके जितना हो सके अपना समय परिवार के साथ घर में व्यतीत करिए। घर में अगर कलह होती है तो कोई बात नहीं, शाम तक उसे आप संभाल लेंगे। घर से बाहर जाने से बचिए। और व्यापारी हैं तो व्यापार में जरा संभल करके रहना होगा, पैसे का ध्यान विशेष रूप से रखना होगा, किसी भी प्रकार के लेन देन से बचिए। आज विवाद हर जगह दिखाई पड़ रहा है। वाहन चलाते समय तनिक भी लापरवाही नहीं होनी चाहिए और आज सिंह राशि के जातकों द्वारा कोई गलत कार्य नहीं होना चाहिए। जीवन साथी से मतभेद की संभावना है, लेकिन उसे आप संभाल लेंगे। जीवन साथी की भावनाओं का सम्मान करिए। और विद्यार्थियों की बात करूं तो आज पढ़ाई में मन नहीं लगने वाला है। पढ़ाई के दृष्टिकोण से दिन को मैं बहुत अच्छा नहीं कहूंगा। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य का आपको ख्याल रखना होगा। सिरदर्द, थकान और कहीं ना कहीं जोड़ों में दर्द की शिकायत जिनको रहती है उन्हें विशेष रूप से आज परेशान करने वाली है। लकी अंक आठ, लकी कलर आपके लिए आज लाल है। भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करिए, गायत्री मंत्र का जप और प्राणायाम करिए। सप्ताह भर की ऊर्जा इसी एकमात्र प्रयोग से आपको प्राप्त होगी। कन्या की बात की जाए तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके पंचम में, लाभ के दृष्टिकोण से दिन ठीक है। छुट्टी के बावजूद आज आप कुछ न कुछ खुराफात करते रहेंगे और उसका आपको लाभ भी मिलेगा। दिन बढ़िया है आपके लिए। अपने करियर के बारे में सोचिए, अपने परिवार के बारे में सोचिए। परिवार के साथ अगर समय व्यतीत करते हैं तो अच्छा बीतने वाला है और अपने काम के बारे में कुछ प्रयत्न कर रहे हैं तो भी, यानी दिन भर ऊर्जा का संचार होता रहेगा और कुछ न कुछ आप करते रहेंगे। घर परिवार से संबंधित अगर कोई मसला है सुलझाने के लिए तो उसके लिए दिन अच्छा है। तो वहीं व्यापारियों के लिए भी आज का दिन शुभ रहने वाला है। कारोबार में दिन भर आज आपको सहयोग मिलता रहेगा, लाभ भी मिलेगा, काम आपके पूरे होते दिखाई पड़ रहे हैं। कोई उलझन है जिसे आप सुलझाना चाहते हैं तो बातचीत से हर तरह की समस्या, हर तरह की उलझन को सुलझाया जा सकता है। कोई शिकायत है अपने प्रेमी से, अपने जीवन साथी से, माता पिता, किसी से भी, उसे मन में दबाने की आवश्यकता नहीं है। खुल करके उनसे कहिए। हो सकता है आप गलत सोच रहे हो तो समस्या का समाधान आज दिखाई पड़ रहा है बातचीत से ही। अविवाहित है तो विवाह का प्रस्ताव मिलता दिखाई पड़ रहा है और जीवन साथी से या फिर प्रेमी से भी संबंध में मजबूती आएगी। विद्यार्थियों के लिए बहुत बढ़िया है दिन, जरूरत पड़ने पर आपको सहयोग मिलेगा। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य भी ठीक है, बस खान पान का ध्यान रखिएगा, मसालेदार भोजन से जरा बचिए। लकी अंक आपके लिए आज सात, लकी कलर आपके लिए आज केसरिया है। भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करिए, गायत्री मंत्र का जप और प्राणायाम करिए। सप्ताह भर की ऊर्जा इस एकमात्र प्रयोग से आपको प्राप्त होगी। तुला की बात करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके आज चतुर्थ भाव में है। चंद्रमा खुद के नक्षत्र में शनि के साथ युति बनाए हुए मंगल की दृष्टि से दृष्टि घर में कलह का वातावरण बनाने वाले हैं, यानी आज घर में अच्छा नहीं लगेगा। और बाहर अगर आप कार्यस्थल पर नहीं है तो बाहर निकलना ठीक नहीं है, माहौल ठीक नहीं है। तो आज के दिन को शांति और सकारात्मक विचारधारा के साथ ही बिताना है। प्रारंभ भी दिन का कुछ ऐसा करिए कि घर में कलह का वातावरण न बने जिसकी प्रबल संभावना है। परिवार के मध्य आज चिंता, परेशानी, न किसी न किसी बात को लेकर के मतभेद इत्यादि होने वाला है। व्यापारियों की बात करूं तो कुछ नया करने की शुरू कर रहे हैं तो बिल्कुल ऐसा मत करिएगा। और जो पुराने काम है, जो बिगड़े हुए उलझे हुए काम है, उन्हें सुलझाने के लिए आपको मेहनत करनी चाहिए। व्यापार में अगर आपका कहीं पैसा फंसा हुआ है <clears throat> तो उसे प्राप्त करने के लिए आपको प्रयत्न करना चाहिए, लेकिन कहीं किसी से भी किसी भी प्रकार के बहस और विवाद की स्थिति न बने। जो भी करना है प्रेम से ही करिए। परिवार के बड़े सदस्य अगर कुछ आपको कहते हैं तो उनकी बात को मानिए। और विद्यार्थियों के लिए अगर देखा जाए तो मिला जुला रहने वाला है दिन। मन पढ़ाई में आज आपका किसी भी तरह से लगता हुआ नहीं दिखाई पड़ रहा है। सेहत के दृष्टिकोण से देखें तो घुटनों और जोड़ों में दर्द थी तो यहाँ पर आपको राहत मिलेगी, यानी स्वास्थ्य के मामले में दिन ठीक है। लकी अंक आपके लिए आज दो, लकी कलर आपके लिए आज सिंदूरी है। भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करिए, गायत्री मंत्र का जप और प्राणायाम करिए। सप्ताह भर की ऊर्जा इस एकमात्र प्रयोग से आपको प्राप्त होगी। वृश्चिक की बात की जाए तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके आज तृतीय भाव में है। ठीक है दिन, मेहनत का पूरा फल मिलेगा। छुट्टी है ज्यादातर लोगों के लिए। जो लोग कार्यस्थल पर हैं तो मेहनत से पीछे ना हटें। सोचे हुए काम जहां पूरे होंगे वहीं समझ लीजिए कि आज अगर अपनी दिनचर्या ठीक रखते हैं तो लगभग हर काम आपका हो जाएगा। मेहनत का पूरा फल मिलने वाला है। तो जहां आप घर के जरूरत की कार्य का कार्य कर सकते हैं, घर की मरम्मत इत्यादि करना, तो वहीं घर परिवार के लिए अगर कोई फैसला लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। व्यापारियों के लिए भी आज का दिन बढ़िया है। व्यापार में लाभ की स्थिति दिखाई पड़ रही है। बस आज क्रोध से आपको बचना होगा, अपनी उत्तेजना पर काबू रखना होगा, मन पर नियंत्रण रखिए। प्रेम संबंध में मजबूती आती दिखाई पड़ रही है। कोई पुरानी चली आ रही अनबन थी तो वो आज खत्म हो जाएगी। और विद्यार्थियों की बात करूं तो थोड़ी टेंशन आपके लिए, बहुत अच्छा नहीं कह सकता मैं आज आपको दिन, अब आज आपके दिन को। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य को लेकर के जरा सावधान रहना होगा, क्योंकि पेट से संबंधित परेशानी की संभावना है। लकी अंक दो, लकी कलर आपके लिए आज मैरून है। भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करिए, गायत्री मंत्र का जप और प्राणायाम करिए। सप्ताह भर की ऊर्जा इसे एकमात्र प्रयोग से आपको प्राप्त होगी। धनु की बात की जाए तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके द्वितीय भाव में है। धन को लेकर के चिंता सताने वाली है, मानसिक अशांति रहेगी। तो वहीं कुटुंब के मध्य आज थोड़ी कलह की स्थिति भी दिखाई पड़ रही है। हालांकि एक अच्छी सूचना इसमें इसी में है कि कहीं रुका हुआ पैसा वो आपको मिल सकता है। स्वास्थ्य का विशेष रूप से ख्याल रखिएगा। अगर आपको कफ जन्य रोगों की शिकायत रहती है, अस्थमा इत्यादि की शिकायत रहती है, तो आज विशेष रूप से आपको सावधान रहना होगा। मन को जितना सकारात्मक हो सके सकारात्मक बनाइए, आपके ज्यादातर फैसले सही रहेंगे। और अपना जितना समय हो बच्चों के साथ बिताने का प्रयत्न करिए, परिवार के साथ बिताने का प्रयत्न करिए, खुशी मिलेगी आपको। तो वहीं भविष्य में लोग लेकर, भविष्य में निवेश कहाँ करना है इसको लेकर के अगर कोई चिंता है तो इससे संबंधित आपको आज सही जानकारी मिलने वाली है, यानी आपका धन सही जगह पर जाने वाला है। और व्यापारियों की बात करूं तो व्यापार में दिन ठीक ठाक रहेगा। आज इधर उधर कहीं जाना, किसी भी तरह के सामाजिक समारोह या जहां भीड़ भाड़ वाला जगह हो वहां पर जाना आपके लिए कतई ठीक नहीं है। और अपना समय किसी भी तरीके से आज आपको अपना व्यर्थ नहीं गंवाना चाहिए। प्रेमियों के लिए दिन बढ़िया है। प्रेम संबंध में अगर मतभेद हो गया था तो वो दूर हो जाएगी। प्रेमी की भावनाओं को जरा समझने की आप कोशिश करिए। और विद्यार्थियों की बात करूं तो मेहनत जरूर थोड़ा ज्यादा दिखाई पड़ रही है, लेकिन आप अगर मेहनत करते हैं तो सफलता आपको मिलेगी। स्वास्थ्य में विशेष कोई परेशानी नहीं, परंतु चोट चपेट वाहन चलाते हैं तो जरा सावधान रहिएगा, उसी से परेशानी है। लकी अंक आपके लिए छह, लकी कलर आपके लिए आज क्रीम है। भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करिए।
गायत्री मंत्र का जप और प्राणायाम करिए, सप्ताह भर की ऊर्जा इसी एकमात्र प्रयोग से आपको प्राप्त होगी। और बात मकर राशि की कर लेते हैं। मकर राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि पर, चंद्रमा खुद के नक्षत्र में शनि के साथ युति बनाए हुए विषयोग का निर्माण। यहां देखा जाए तो आत्मविश्वास में आपकी वृद्धि होगी, हालांकि मानसिक अशांति भी रहेगी। कोई शुभ संदेश प्राप्त होने वाला है जिससे आपके अंदर आत्मविश्वास बढ़ेगा, एक नया जोश आपके अंदर आएगा। घर परिवार से जुड़ी कोई परेशानी थी उसे सुलझाने का आज आप प्रयत्न कर सकते हैं। यूं समझिए कि एक नई शुरुआत आप कर सकते हैं। संयम बनाए रखना होगा, धैर्य के साथ चलिए, तभी सभी काम आसानी से होंगे। और व्यापारी वर्ग की अगर हम बात करें तो व्यापार से संबंधित सावधानी रखने से ही आपको फायदा मिलेगा। व्यापारियों के लिए आज कामकाज थोड़ा ज्यादा रहेगा, छुट्टी के बावजूद कोई ना कोई काम आपको बना रहेगा। आवश्यक भी है, काम करिए अपना, आपको लाभ मिलेगा उससे। किसी भी तरह की नकारात्मकता को खुद पर हावी मत होने दीजिए। और प्रेम संबंध के लिए देखा जाए तो आज का दिन बहुत बढ़िया दिखाई पड़ रहा है। प्रेमी से आज आपको सहयोग मिलेगा, उपहार भी। दाम्पत्य जीवन भी ठीक ठाक दिखाई पड़ रहा है। और विद्यार्थियों की बात करूं तो मेहनत जितना अधिक से अधिक हो सके करिए, क्योंकि विद्यार्थियों के लिए बहुत बढ़िया रहने वाला है समय। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो आज परिवार में किसी की सेहत, विशेष करके अगर छोटे बच्चे हैं तो उनकी सेहत को लेकर के चिंता होगी, आपको भी नींद की कमी हो सकती है। लकी अंक नौ, लकी कलर आपके लिए आज ग्रे है। भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करिए, गायत्री मंत्र का जप और प्राणायाम करिए, सप्ताह भर की ऊर्जा इसी एकमात्र प्रयोग से आपको प्राप्त होगी। और बात कुंभ की कर लें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके बारहवें भाव में बेहद सतर्क, सावधान और मन को सकारात्मक बना करके रखना होगा। चिंता आज पूरे दिन रहेगी, हालांकि वाद विवाद की स्थिति में जीत आप ही की होगी, कोई आपके सामने टिक नहीं पाएगा। फिर भी परेशानियां आज आपके साथ लगी हुई हैं। हो सकता है कोई पुराना रोग आपको परेशान करे, तो वहीं जीवन में कोई ना कोई रुकावट, उलझन आज आप महसूस करेंगे। परिवार के मध्य भी आज कुछ अच्छा वातावरण नहीं दिखाई पड़ रहा है। धन को लेकर के चिंता होगी। अत्यधिक व्यय से भी आज आपको, यानी खर्च अधिक होने से, धन संचयन न होने से चिंता होने वाली है। कामकाज से जुड़ा कोई ना कोई चिंता, टेंशन आपके लिए पूरे दिन बनी रहने वाली है। और व्यापारियों की बात करूं तो व्यापार के लिए दिन सामान्य दिखाई पड़ रहा है। व्यापार में हर तरह से आपको सावधानी बरतनी है और केवल संदेह के आधार पर चाहे कहीं भी रहिए, घर में या घर से बाहर, टीका टिप्पणी से बचिए। प्रेम संबंध के लिए दिन आज आपका मैं सामान्य देख रहा हूं और प्यार का इजहार करने के लिए दिन बढ़िया दिखाई पड़ रहा है। दाम्पत्य जीवन सामान्य। बात अगर विद्यार्थियों की करें तो मन पढ़ाई में नहीं लगेगा, क्योंकि पढ़ाई में आज भ्रम ज्यादा होने वाला है। मन ध्यान आपका बटता रहेगा। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो मानसिक थकान, सिर दर्द की शिकायत और अनिद्रा की शिकायत, अगर कोई कोई पुराना रोग है तो उससे भी जरा सावधान रहिए, यानी स्वास्थ्य में परेशानी है। लकी अंक तीन, लकी कलर आपके लिए हल्का पीला है। भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करिए, गायत्री मंत्र का जप और प्राणायाम करिए। सप्ताह भर की ऊर्जा इसी एकमात्र प्रयोग से आपको प्राप्त होगी।
मीन की बात की जाए तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके लाभ भाव में दिन को बढ़िया बनाए हुए हैं। जहां धन लाभ की स्थिति है वहीं रुका हुआ कार्य पूरा होने वाला है। धन प्राप्ति से खुशी मिलेगी, तो वहीं पारिवारिक जीवन में सुधार तो होगा, परंतु संतान को लेकर के चिंता बनी रहेगी। मीन राशि के जातक आज पूरे दिन व्यस्त रहेंगे। अपने लिए भी समय निकालिए थोड़ा, अपने परिवार के लिए भी समय निकालिए। व्यापारियों के लिए दिन बहुत बढ़िया दिखाई पड़ रहा है। आज किसी भी तरह के गैर कानूनी काम से आपको बचना चाहिए। भावनाओं में बहकर के किसी से कोई वादा मत करिए। और लव लाइफ के लिए आज का दिन थोड़ा मतभेदपूर्ण, लेकिन बाद में सब अच्छा है। यानी थोड़ी देर के लिए मतभेद होगा, उत्तरार्ध ठीक है। जीवन साथी से आज बातचीत करिए, अगर किसी मामले में गलतफहमी हो गई है या मतभेद है या कोई उलझन है, उसे सुलझाने के लिए। तो प्रेम संबंध के लिए तो और बढ़िया एक सूचना है कि अगर प्रेम संबंध को विवाह में तब्दील करना चाहते हैं तो आज बात बन सकती है। विद्यार्थियों के लिए आज मेहनत भरा है दिन, लेकिन परिणाम बड़ा जबरदस्त है। मेहनत से पीछे मत हटिए। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो पेट से संबंधित परेशानी, मानसिक अशांति रहेगी। लकी अंक सात, लकी कलर आपके लिए आज पिंक है। भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करिए, गायत्री मंत्र का जप और प्राणायाम करिए। सप्ताह भर की ऊर्जा इसी एकमात्र प्रयोग से आपको प्राप्त हो जाएगी। तो प्रिय दर्शकों, ये था मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों का पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही। इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।